मुख्यमंत्री Nitish kumar श्री गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के तीन सौ संतावनवें प्रकाश पर्व पर तख्त श्री हरिमंदिर जी परिसर में पहुंचे, जहां पटना साहिब में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Nitish kumar शामिल हुए। वहीं मुख्यमंत्री ने तख्त श्री हरिमंदिर जी पटना साहिब में माथा टेका और राज्य के सुख शांति और समृद्धि की कामना की। कार्यक्रम के दौरान देश के अलग अलग हिस्सों से आए जत्थेदारों श्री हरिमंदिर जी प्रबंधक कमेटी के सदस्यों द्वारा मुख्यमंत्री को तलवार, अंगवस्त्र, सरोपा एवं प्रतीक चिन्ह भेंट कर स्वागत किया गया। जिसके बाद मुख्यमंत्री ने गुरुद्वारा बाल लीला मैनी संगत जाकर वहां भी माथा टेका और राज्य के सुख शांति और समृद्धि की कामना की। इस अवसर पर वित्त, वाणिज्य कर एवं संसदीय कार्य मंत्री श्री विजय कुमार चौधरी, जल संसाधन सह सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री श्री संजय कुमार झा, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी पटना साहिब के अध्यक्ष सरदार जगजोत सिंह, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में सभी लोग शामिल रहे। आज गुरु गोविंद सिंह का प्रकाश पर्व है। ऐसे में बिहार की राजधानी पटना में स्थित पटना साहिब में खास इंतजाम है। यहाँ पर भारी संख्या में श्रद्धालु पहुंचे हैं, वहीं विदेशों से भी लोग पहुंचे हैं। विशेष व्यवस्था की गई है। वहीं पटना साहिब स्टेशन पर 20 जोड़ी ट्रेनों का ठहराव भी दिया गया है। ऐसा दूर से आने वाले यात्रियों की सुविधा को ख्याल में रख कर किया गया है। बता दें, भारी संख्या में लोग आज जश्न में शामिल होने पहुंचेंगे। यहाँ आने वाले लोगों के लिए आज लंगर की व्यवस्था भी है। साथ ही पर्यटन विभाग की ओर से हेल्प डेस्क भी लगाया गया है। यहाँ लोगों की सुविधा का खास ख्याल रखा जा रहा है, खासकर जो लोग राज्य के बाहर से आए हैं। मुंबई से लेकर लुधियाना तक से यहाँ पर लोग पहुँचे हैं। लोगों की सुविधा के लिए यहाँ मेडिकल टीम भी तैनात है। वहीं जिला प्रशासन की ओर से सुरक्षा के कड़े इंतजाम हैं। बाहर से आए लोगों को कोई परेशानी ना हो। भीड़ में प्रशासन भी अलर्ट है। यातायात व्यवस्था में भी बदलाव किए गए हैं। बता दें, मुख्यमंत्री Nitish kumar आज यहां पहुंचकर जहां यहां पर आशीर्वाद लिया, माथा टेका, तो वहीं हर्षोल्लास के साथ गुरु गोविंद सिंह की जयंती का कार्यक्रम मनाया जा रहा है। यहाँ विशेष दीवान की स्थापना की गई है और कीर्तन का आयोजन है। आज के कार्यक्रम की बात करें तो अमृत वेला में आसा दीवार विशेष दीवान सजेगा। अमृत छक सिख पंथ की दीक्षा, शाम को भी विशेष दीवान, मध्य रात को प्रकाश उत्सव का मुख्य समारोह होगा। Bureau report, news PR live, Patna.